जै मातादी आपके इस पसंदिदा चेनल द्यान आईरवेद में आपका श्वागत है मैं देव आपके लिए फिर से एक नए विशे पर वीडियो लाया हूँ विशे यह है कि व्यक्ति जब पूजा या ध्यान करता है तो उसे सरीर में जटके मैसूस होते हैं क्या कारण है कि ये जटके मैसूस होते हैं लोगों के इस पर अपने अपने विचार और तरक हैं इसमें दरसल होता ये है कि व्यक्ति जब पूजा या ध्यान की श्तिती में होता है तो उसकी संचित उर्जा मूलाधार से उठकर सहिस्तरार की तरफ जाती है लेकिन ब्यक्तियों की खुद की कमी की बज़े से यह उर्जा जब सहिस्तरार तक न जाकर इधर उधर गूमती है तो वहां दिक्कत देती है जिस चक्र पर लौक हो जाती है तो वहां बेदना और तकलीफ तक देने लगती है इसमें गलतियां ये होती हैं कि लोग ध्यान से पहले स्वर को बैलेंस नहीं करते हैं सामाने स्वर इड़ा या पिंगला से चलता है इसे चंद्र और सूर नाड़ी भी कहते हैं लेकिन उसे ध्यान से पहले सुसुमना से लेना पड़ेगा क्योंकि इड़ा पिंगला शर उर्जा को ज़्यादा से ज़्यादा आग्या चक्र तक ही ले जाते हैं सेस्त्राट चक्र तक नहीं दे जाते द्यक्ति फिर वी उर्जा को नहीं रोकता तो उर्जा उन्हें ब्लड प्रेसर, माइग्रेन और जटके देना शुरू कर देती है इसलिए द्यान से पहले हमें संतुलित आशन पर बरावर बैलेंस से बैठना चाहिए क्योंकि बाया या दाया स्वर चलता है तो उर्जा आग्या चक्र तक ही जाती है लेकिन द्यान तक तब लगता है जब सहस्त्रार्थ तक उर्जा का संचार हो इसलिए द्यान या सुमरन में संतुलित आशन का होना जरूरी है जब उर्जा सुसमना से चड़े तो सहस्त्रार तक जाती है तो कोई दिकत नहीं होती है लेकिन जिन ब्यक्तियों के उर्जा का पत किलियर नहीं होता है वो सुसमना की जगए इडा या पिंगला नाडी पर चलते हैं तो उनकी उर्जा ज्यादा तर आग्या चक्र पर रुक जाती है। फिर वह उर्जा सेस्त्राट्थ चक्र को न जाकर इधर उधर चक्रों में लोग हो जाती है। और लोगों को जटके महसूस होने लगते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद ना है हो तो प्लीज लाइक एवं सब्सक्राइब कीजिए धन्यवाद।